Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ aloo patta gobhi ki sabji मटर छीमी के साथ। तो चलिए हम इसे प्रिपेयर करते हैं। अगर वीडियो पसंद आएगी तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ मैंने पत्ता गोभी लिया है, मटर छीमी, लहसुन, हरी मिर्च, काली मिर्च, जीरा और अदरक, ये मैंने मसाले के लिए लिया है। और मसाले में मैं ऐड कर दूँगी थोड़ा सा प्याज। और सबसे पहले मसाले को रेडी कर लेते हैं पीस कर। और उधर मैंने आलू भी बॉईल होने के लिए चढ़ा दिया है, तो आलू भी आलू भी मेरा बॉईल हो रहा है। उसके बाद कढ़ाई को गर्म कर लेंगे, उसमें हम ऐड कर देंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल और इसमें हम ऐड करेंगे पत्ता गोभी को। और पत्ता गोभी को अच्छे से सॉफ्ट होने तक इसे हम फ्राई करेंगे। तो मैं इसे सबसे पहले मिक्स कर लेती हूँ। बहुत ही जल्दी ये सॉफ्ट हो जाता है और फ्राई हो जाता है पत्ता गोभी। और मुझे तो बहुत ही पसंद है ये सब्ज़ी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे, इसके बाद हम इसे मिक्स करने के बाद थोड़ी देर ढककर इसे पकाएंगे एक से दो मिनट के लिए। तो ये देखिए ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, थोड़ा सा हम नमक ऐड कर देंगे ताकि पत्ता गोभी से जो भी पानी होगा वो रिलीज़ हो जाएगा और, और अच्छे से ये फ्राई हो जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ मैंने नमक ऐड कर दिया है और इसे अच्छी तरह से हमें फ्राई कर लेना है। तो ये लगभग पक चुका है। तो अब यहाँ पे हम थोड़ा सा हल्दी ऐड कर देंगे और हल्दी के साथ भी इसे एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। आप इस रेसिपी को इस तरीके से एक बार फ्राई ट्राई करके देखिए, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में ये। आप सिंपल तरीके से भी बनाते हैं तो पत्ता गोभी की सब्ज़ी तो अच्छी लगती है खाने में, बट एक बार इस तरीके से भी ट्राई ट्राई कीजिए आप। तो आप ये देखिए पत्ता गोभी लगभग फ्राई हो चुका है। तो हमें इसे निकाल लेना है, एक अलग प्लेट में हम निकाल लेंगे इसे। तो मैं यहाँ निकाल ले रही हूँ इसे। इसके बाद फिर से हमें कढ़ाई को गर्म करना है, उसमें फिर से दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल ऐड करना है। इसके बाद हम यहाँ पर ऐड ऐड कर देंगे एक चम्मच पंचफोरन, तेज़ पत्ते, थोड़ी सी हींग। इसके बाद जो मसाले मैंने प्रिपेयर करके रखा हुआ था उसमें हल्दी ऐड कर दिया और इसे इस तरीके से मिक्स कर दिया इसमें।
और इसे ऑयल सेपरेट होने तक पका लेना है अच्छी तरीके से। और थोड़ा सा पकने के बाद हम यहाँ पे ऐड कर देंगे मटर छिमी को। तो मटर छिमी आप जितना कम डालना चाहें या ज़्यादा डालना चाहें, आप अपने अकॉर्डिंग इसको ऐड करिए। इसको डालने से सब्ज़ी थोड़ा सा मीठा हो जाता है, तो इसीलिए हमने इसकी क्वांटिटी कम रखी है। इसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर देंगे नमक। इससे मसाले भी जल्दी पकेंगे और मटर छिमी भी जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा। इसके बाद हमें टमाटर मैंने यहाँ कट करके रखा हुआ है, आलू आलू को हाथों के सहारे से इस तरह से तोड़ लेंगे। आप कट नहीं लगाइए, इस तरह से तोड़ कर इसे बनाइए, बहुत टेस्टी लगता है सब्ज़ी और सारे मसाले इसके अंदर एब्जॉर्ब भी होते हैं। अब एक बड़े साइज़ का प्याज, टमाटर कट करके इसमें ऐड कर देना है हमें। तो यहाँ मैंने टमाटर ऐड कर दिया है और टमाटर को ऐड करने के बाद टमाटर को भी इसके साथ हमें पका लेना है थोड़ी देर। टमाटर में ही मैंने एक से दो चम्मच पानी ऐड कर दिया था ताकि एक साथ ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए मसाला पकना स्टार्ट हो चुका है। थोड़ी देर और मसाले को पकना है, तो मैं यहाँ थोड़ी देर और मसाले को पका लूँगी इस तरीके से। तो इस रेसिपी को आप घर पे ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अब इस कंडीशन में जब मेरा मसाला अच्छा से पक जाएगा तो ऐड कर देंगे हम आलू, बॉईल किए हुए, पील किया हुआ आलू, और इससे, इसके साथ हम इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए आलू को भी अच्छे से फ्राई करना है। तो ये देखिए आलू भी फ्राई हो चुका है अच्छी तरीके से। अब हम क्या करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे फ्राई किया हुआ पत्ता गोभी और एक से दो मिनट के लिए सब भी सब्जियों को एक साथ अच्छे से मसालों में मिक्स करके पका लेंगे। तो ये आलू और पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। तो आप इस तरीके से एक बार पत, aloo patta gobhi ki sabji ज़रूर बनाइए और मुझे ज़रूर बताइए। तो यहाँ थोड़ा सा फ्राई होने के बाद मैंने फिर इसे ढक दिया है एक मिनट के लिए। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से बन के ये रेडी हो गई है। आप चाहे तो इस पर ग्रेवी ऐड कर सकते हैं और अगर ये रोस्टेड बहुत अच्छा लगता है तो इसलिए आप इसे रोस्टेड इंजॉय करिए। और आपको अगर ग्रेवी ऐड करनी है तो आप ग्रेवी भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं फिर एक नई रेसिपी के साथ आऊँगी, तब तक bye bye, take care and thanks for watching.